नमस्कार स्वागत आपका आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं प्रिया लेकर हाजरू हमारा खाश शो बॉलिवुड तरगा बॉलिवुड की जूसे स्टोरीज के साथ सो विधाउट वेस्टिंग टाइम करते हैं शुरूआत और बताते हैं आपको क्या कुछ हो रहा है इन दिनों बॉलिवुड के गलियारों में नार्कोटिक्स कंचोल ब्यूरो लगतार बॉलिवुड पर शिकंजा कस्ता जा रहा है अब एन सीबी ने ड्रग्स मामले में कॉमेडियन भारते सिंग के बाद उनके पती हर्ष लिंबाचिया को भी गिरफतार कर लिया है हर्ष लिंबाचिया को एन सीबी ने ड्रग्स लेने के आरोप में 15 घंटों की पुछताश के बाद अरेस्ट किया है शनिवार को एन सीबी की पुछताश में भारते सिंग और उनके पती हर्ष लिंबाचिया को रविवार मेडिकल जाश के लिए ले जाया गया था नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो दोनों की कोरोना जाश भी करा सकती है चिकित्सा जाश के बाद उन्हें कीला कोर्ट की अनसीबी अदालत में पेश किया जाएगा बॉलिवुट को अलविदा कह चुकी दंगल गर्ड नाम से मश्हूर जायरा वसीम ने अपनी फैन से एक गुहार लगाई है जायरा ने इंस्टरग्राम पर एक पोस्ट में अपने फैन से गुजारिश करते हुए कहा है कि वे उनकी तस्वीरे डिलीट कर दे उन्होंने कहा है कि वो जिन्दगी का एक नया अध्याय शुरू करना चाहती है जारा ने इस्टाग्राम पर एक लंबा चौड़ा पोस्ट लिखा है और उसमें उन्होंने अपनी तस्वीरे हर फैन पेज से हटाने की रिक्वेस्ट की है पता दे कि जारा ने इस्टाग्राम, ट्विटर और फेस्बुक जैसे सभी सोशल मीडिया अकाउंट से अपनी सारी फोटोस हटा दी है उनके इन अकाउंट्स पर अब एक भी फोटो नहीं है बलकि उनकी जगह धार्मिक विचारों से जुड़े कई कोस्ट है पिग बॉल सिक्स में नजर आई एक्टरेस सनाखान ने हाली में एक्टिंग की दुनिया को अलविदा कह दिया था सनाखान ने कहा था कि अब वो शोबिस छोड़कर भगवान में ध्यान लगाने वाली हैं हाला कि अब उनका एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसे देखकर ये माना जाना है कि सनाखान ने शादी कर लिए खबर है कि सनाखान ने गुजरात के मौलाना मुफ्ती अनस के साथ शादी रचा ली है उनकी शादी की एक वीडियो तेजी से शोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है इस वीडियो में आप सना को वाइट वेडिंग ड्रेस और हिजाब में देख सकते हैं वई उनके पार्टनर ने भी वाइट पुर्ता पैजामा और जैकेट पैना हुआ है वीडियो में सना और उनके पार्टनर हसते मुस्कुराते हुए सीरियों से नीचे उतर कर आते हैं और फिर केक काटते हैं वह एक और वीडियो सामने आया है जिसमें सना का निकाह होते देखा जा सकता है हाला कि इसमें सना नजर नहीं आ रही है